दिल्ली में जिम, नाइट क्लब, स्पा बंद के जिवाल बोले सड़कों पर लगाएंगे वाश बेसिन कोरोनवाइरस से निपटने के लिए दिली सरकार ने टास्क फोर्स की बैठक की बैठक में जिम, नाइट क्लब और स्पा को भी 31 मार्च तक बंद रखने का आदेश दिया गया मुखे मंत्री अरविन के जिवाल ने कहा कि हम 50 से अधिक की भीड को कहीं भी परमीशन नहीं देंगे 50 से ज्यादा भीड वाले कारिकरम नहीं होंगे हम लोगों से अपील करते हैं कि वे अपनी शादी को टाल दे अगर बहुत जरूरी हो शादी करना तो ही करें बढ़ना तारीक आगे बढ़ा दे दिली में प्रॉपर्टी को लेकर भाई ने मारी भाई को गोली दोनों की मौत दिली के सिविल लाइन्स इलाके में आपसी जगड़े में दो भाईयों ने गोली मार कर एक दूसरे की हत्या कर दी रिपोर्ट के मुताबिक करी 12 बजे रात में तनुझ नागर का उसके अपने भाई राहुल नागर से जगड़ा हो गया था पत्र में नागर की अपने राइन्स इतती मने दोनों को अस्पता ले जाया गया जहां दॉक्टर ने दोनों को मृत घोषित कर दिया बताया जा रहा है कि दोनो भाईयों के बीच इसी प्रापटि को लेकर कुछ समय से विवाद चल रहा था दोश्यों के परिवार ने राश्रपती से मांगी इच्छा मृत्यू निर्भया के पेरेंट्स को भी दी पत्र की कौपी इस मांग पत्र की कॉपी दो इश्यों की ओर से निर्भया के माता पेता को भेज दी गई दिली के दौरका में कॉंस्टेबल को गोली मारी होम गार्ड पर भी हमला दिली के दौरका सेक्टर 23 लाके में पेट्रोलिंग कर रहे कॉंस्टेवल को बदमाशों ने गोली मार दी इसी के साथ एक होमगार्ट को भी डंडा मार कर घायल कर दिया दोनों घायलों को अस्पताल में इलाज चल रहा है प्राप्त जानकारी के मताबिक कॉंस्टेवल राजीव सुभा करीब चार बजे बाइक पर होमगार्ट के जवान के साथ बाइक पर पेट्रोलिंग कर रहे थे इस दोरान बदमाशों ने कॉंस्टेवल के चेहरे पर गोली मार दी और होंगाट के जवान के सुर्फ पर डंडा मार कर घायल कर दिया इस वार्दत को अंजाम देने के बाद बदमाश मौके से फरार हो गया सावरकर के नाम पर जेनियू की सड़क आईशी घोष ने साधा निशाना जेनियू की छातर नेता आईशी घोष ने आरोप लगाया है कि उनिवरसिटी की एक सड़क को विने दामोदर सावरकर मार का नाम दिया गया है जो यहां की विरासत के लिए शर्म की बात है आईशी गोश ने प्रशासन के इस कदम की निंदा की है आईशी गोश के मताबिक सुवनसीर हॉस्टिल की तरफ जाने वाली सड़क का नाम वीडी सावर कर मार्ग दिया गया है उन्होंने एक ट्वीट में इस वाके का जिक्र किया है दिली के जवार नाल नहरू स्टेडियम में चोरी हुआ खिलाडियों का फोन, बटवा और कीमती सामान देश की राज़दानी दिली स्थित जवार नाल नहरू स्टेडियम से एक शर्मनाग बात सामने आई है शुकरवार को एक स्टानी फुटबॉल लीग मैच में खिलाडियों का सामान उनके ड्रेसिंग रूम से चोरी हो गया 2010 राश्टर मंडल खेलों के आयरेजन का मुख्य स्थल रहा और देश के कयानने अंतराश्टर मैचों का हिस्सा रहा जवाहर लाल नेहरू मल्टी स्पोर्ट स्ट्रेडियम में यह शर्पना घटना घटी कोरोनावाइरस का असर सीम केजवाल के घर लगने वाला जनता दर बार अगले आदेश तक बंद दिले में कोरोनावाइरस का असर अब सभी चीज़ों पर पढ़ना शुरू हो गया है कोरोना के चलते मुख्य मंत्री और विंकेजवाल के निवास पर लगने वाला जनता दर बार अगले आदेश तक बंद कर दिया गया है मिली जानकारी के अनुसार आमजनता के स्वास्ते की सुरक्षा और सावधानी को देखते हुए यह है फैसला लिया वया है कोरोनावाइरस के बढ़ते मामले को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट में शाहिन बाग के प्रदर्शन को खत्म करने की मांग की गई है इस बाबाद बीजेपी नेता नंद किशोर गर्ग ने सुप्रीम कोर्ट में अरजिद आखिल करके शाहिन बाग प्रदर्शन को खत्म करने का आदेश जारी करने की मांग स्कूल, कॉलिज, मॉल और सिनेमा घर सब बंध है ऐसे में धरने को कैसे इजादत दी जा सकती है इस बाबाद दिली में दूसरे राज्यो से आने वाली बसो के अंदर स्प्रे कर वार्रस के संक्रमंण को रोकने की तयारी की जा रही है अनाधिकरित कलोनियों में रहने वाले लोगों का 15 साल का हाउसटेक्स होगा माफ दक्षिनी दिली की अनाधिकृत कलोनियों में रहने वाले संपत्ति मालिकों को निगम ने बड़ी सोगाद दी है पर दिकर्ग वसूल जाएगा